नमस्कार। एक गलत डायग्नोसिस किस हद तक किसी भी पेशेंट की तबीयत खराब कर सकता है, उसका टाइम, उसका पैसा, उसके एफर्ट सब कुछ बर्बाद कर सकता है, वैसा आज एक केस हम देखेंगे। हम हमेशा वीडियोस में बोलते हैं कि आयुर्वेद में जो चिकित्सा की जाती है वो वात पित्त कफ इसके आधार पे की जाती है और हमेशा जो भी प्योर आयुर्वेद की प्रैक्टिस करता है उसका आयुर्वेदिक डायग्नोसिस होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो आयुर्वेद का डायग्नोसिस नहीं करता और बस केवल रिपोर्ट देख के इलाज किसी भी पेशेंट को चालू कर देता है तो वो कितना ख़राब उस पेशेंट को कर सकता है वो भी देखेंगे। और ऐसा नहीं कि रिपोर्ट्स की इंपॉर्टेंस नहीं है, रिपोर्ट बहुत ज़रूरी है और कई सारे डायग्नोसिस में रिपोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। But as a Ayurvedic doctor अगर वो जो भी डॉक्टर है वो आयुर्वेद का वात पित्त कफ या दोषों के बेस पे डायग्नोसिस नहीं करके केवल रिपोर्ट के बेस पे इलाज करेगा तो कई सारे पेशेंट खराब हो सकते हैं। तो ऐसे ही एक पेशेंट का एक्सपीरियंस, फिर उनको ट्रीटमेंट से कैसे लग रहा है वो हम जानेंगे। ठीक, नमस्ते, क्या नाम है आपका, कहाँ से है आप फारूक जी, एज कितनी है आपकी?
नमस्ते सर। फारूक सैयद। पुणे से। Twenty nine year.
Twenty nine year, Pune में आप रहते हो।
पुणे में रहता।
ठीक, बोलिए फारूक जी, आप यहाँ पे किस लिए आए थे इस क्लिनिक में, क्या तकलीफ होती थी?
मुझे मतलब कफ होता था और बहुत ऐसे चक्कर जैसे आने जैसे होता था, मतलब चल हाँ चल नहीं पाता था, मतलब ऐसे चलता था ना तो ऐसे लगता था कि मैं अभी गिर जाऊंगा और डर बहुत लगता था हर कि जब भी गैस पड़ती थी ना पेट में तो बहुत ऐसे डर लगता था या तो फिर कुछ हो जाएगा।
कफ होता था, चक्कर, थोड़ा जोर से बोलिए। हाँ, हाँ, कब लगता था डर? तो गैस निकलती थी या केवल गैस अटकी हुई लगती थी?
अटकी हुई रहती थी और एक नहीं जब डकार निकालो ना तो फिर निकलती थी, ऐसे नॉर्मल निकल जाती थी गैस ऐसे पास भी होती थी और प्लस अगर नहीं अगर ज़्यादा हाइपर हो जाए तो ऊपर से डकार निकालनी पड़ती थी।
ठीक, ठीक। और क्या होता था?
और जलन होती थी।
दिन में कितनी बार डकार आती थी आपको?
डकार में आप मुझे दो दो से तीन सौ बार आते थे, दो सौ तीन सौ बार।
दो तीन बार आती थी या दो सौ तीन सौ डकार आपको आती थी?
हाँ, जब तक मैं ऐसे डकार ना निकालूँ ना तो ऐसे मुझे कंफर्टेबल नहीं लगता था।
फिर आपने बोला था कि आप यहाँ पर एसिडिटी हुई थी आप, क्या हुआ था उसमें?
हाँ, एसिडिटी हुई। और एसिडिटी मतलब मुझे एक दो हज़ार उन्नीस से एसिडिटी हुई थी, तो मैंने नॉर्मल कंसल्ट के पास
एसिडिटी में क्या होता था?
एसिडिटी में होता था, जलन होती थी और जो खाया है ना वो गले तक वापस आता था, खट्टा कड़वापन आता था, खटो खट्टा कड़वा पानी आता था।
तो उसमें खट्टा कड़वा पानी भी कुछ आता था? खट्टा कड़वा पानी भी आता था। हाँ,
और प्लस तकलीफ बहुत होती थी, मतलब गैस
खाने के बाद होती थी, खाली पेट होती थी एसिडिटी?
खाने के बाद होती थी।
और कौन सी चीज़ खाने से ज़्यादा होता था?
मतलब ऐसे कुछ मैंने ये नहीं किया, लेकिन मैं जो भी खा लूँ ना, मैं बाद में बाद में मुझे पानी पीने पे भी वो चीज़ ये ज़्यादा होने लग गई, मतलब पानी पीता हूँ ना तो भी वो हजम होने में ज़्यादा तकलीफ देने लग गया।
ठीक, फिर क्या किया आपने एसिडिटी हुई तो?
तो वो नॉर्मल जो मेरे फैमिली डॉक्टर उनके पास चला गया था, तो उन्होंने बोला कि तुमको फूड पॉइजनिंग हुआ है।
हाँ हाँ।
तो मैंने वो फूड पॉइजनिंग के लिए उन्होंने कुछ दिन बोला कि खिचड़ी खा लो।
हाँ
हाँ मतलब हाफ़ पेट रह लो और खिचड़ी खा लो कुछ दिन।
हाँ हाँ
तो सेवन डेज़ वो किया, उसके बाद में भी वैसे ही चालू था कि तकलीफ़ होना, ये होना चालू रहता था मुझे।
हाँ हाँ हाँ।
आ, तो उसके बाद में लॉकडाउन के पहले एसिडिटी तकलीफ़ चालू ही थी मुझे मतलब कम नहीं हुई वो चीज़। एसिडिटी मतलब चलते रहता था, उसके लिए मैंने योगा हाँ वही खट्टा कड़वा पानी जलन होना या तो फिर गैस बन के एकदम से पूरा हाँ ये हो जाना मतलब अनकॉन्शियस जैसे लगना।
वही खट्टा कड़वा पानी जलन ये सब।
मतलब चक्कर ऐसे मतलब कि ऐसे मैं चलता था ना तो ऐसे लगता था कि अभी मैं गिर जाऊंगा।
चक्कर वक्कर भी आते थे? हाँ। तो उसके लिए कुछ एलोपैथी आयुर्वेदा होम्योपैथी क्या लिया था आपने?
अब वो फैमिली डॉक्टर के पास जो लिया था वही, फिर मैंने
तो वो फैमिली डॉक्टर क्या प्रैक्टिस करते थे?
वो सिर्फ उतने ये कर देते आयुर्वेद हाँ आयुर्वेदिक की जो कुछ कुछ आयुर्वेदिक हाँ नहीं एलोपैथिक ही है, लेकिन वो कुछ कुछ ऐसे आयुर्वेदिक दवाई देते थे, जैसे कि एसिडिटी कम होने के लिए।
एलोपैथी की जो दवा होती है। आयुर्वेदिक डॉक्टर है वो? हाँ। मिक्स देते थे कभी एलोपैथी कभी आयुर्वेदिक।
हाँ एलोपैथिक और वो भी।
ठीक फिर?
और उसके बाद में कुछ दिनों के बाद में पेट में दर्द होना चालू हो गया ये साइड लेफ़्ट साइड में, और वो बहुत क्रॉनिक दर्द होना चालू हो गया। और उसमें मुझे लोग इस ये भी हुआ था, जैसे मैंने ये डेंगू हुआ था, डेंगू हुआ था तो डेंगू में मुझे तकलीफ हुआ, तो डेंगू में एडमिट था मैं कुछ दिनों के लिए, फाइव डेज़ के लिए हॉस्पिटल में एडमिट था।
मलेरिया? डेंगू हुआ।
उसके बाद में मैं कोविड में वो ज़्यादा गोलियाँ खाने से और ज़्यादा होने उसकी वजह से ज़्यादा पेट में ये हो गया, तो ऐसे ये हो गया, अल्सर हो गया। तो मैंने हाँ तो मैंने जो
अल्सर। कैसे पता चला अल्सर हुआ है?
मैं जो पेट के जो स्पेशलिस्ट है उनके पास गया था, डॉक्टर के पास।
हम्म। हम्म।
तो उनके पास जाने के बाद उन्होंने चेक किया मुझे, उन्होंने बोला कि आपके पेट में जो जठर है, हाँ नहीं जठर, पहले उन्होंने नॉर्मल चेक किया कि आपके जठर पे सूज आई है, तो आपको एंडोस्कोपी करना पड़ेगा और वो देखना पड़ेगा कि आपको क्या हुआ है।
हम्म। एंडोस्कोपी किया? ओके। ठीक है। हाँ।
तो मैंने एंडोस्कोपी किया तो उन्होंने बताया कि आपको लाल चत्ते पड़े हुए हैं पेट के ऊपर।
हम्म। अंदर लाल चकत्ते हुए।
हाँ चकत्ते हुए हैं।
ठीक फिर?
तो उन्होंने मुझे गोलियां दे दी। तो वो गोलियां खाने के बाद मुझे आ, कुछ दिन मतलब गोलियां खाने के बाद एकदम से पेट पे बॉडी पे ना लाल लाल बड़े बड़े फुंसियाँ आनी चालू हो गई।
हाँ
तो वो मेरे बॉडी को सूट गोलियां मतलब सूट नहीं होने लगी, मतलब एलोपैथी की दवाई ली।
जो एलोपैथी की दवा ली? हाँ
कुछ मैंने एक, एक से डेढ़ डेढ़ से दो महीने मैंने उनकी दवाई ली, लेकिन वो मेरे बॉडी पे मतलब इफ़ेक्ट ही नहीं करे, ज़्यादा मतलब मुझे तकलीफ होना चालू हो गया, वेट लॉस, वो गोलियों की वजह से और ज़्यादा वेट लॉस हो गया।
ठीक है। ठीक है।
फिर तो उसके बाद में मैंने नॉर्मल एक आयुर्वेदिक का स्टोर था, वहाँ से एक नहीं प्रवाल पंचामृत मिलता था।
हाँ।
नहीं, प्रवाल प्रवाल मिलता रिकमेंड नहीं किया था मुझे, किसी ने मतलब बोला था कि फ्रेंड ने ऐसे कि उनके पास जाओ वो एक ना बता देंगे।
तो वो आपने खुद से लिया या किसी ने बोला?
तो मैं वहाँ पे चला गया, तो उन्होंने मुझे दे ये दिया कि मैंने उनको बताया कि मुझे अल्सर हुआ है, तो उन्होंने मुझे प्रवाल बोल के एक दवाई दवाई है, शीशी आती है, तो वो शीशी दे दी उनने कि ये ना दूध में मिला, पाँच चुटकी मिला के दिन में पाँच बार दूध के साथ लेनी है।
हाँ। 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 ठीक है।
तो वो ले रहा था तो उससे थोड़ी सी तकलीफ ठीक हो गई, मतलब ऐसा लग रहा था कि हाँ बेटर है, लेकिन एसिडिटी तो मुझे चलती रहती थी, एसिडिटी कम नहीं हुई उसके बाद में मुझे।
हाँ। हाँ। ठीक, फिर?
फिर मैं कुछ दिन ऐसे चला, पाँच छः महीने चले गए।
हम्म।
पाँच छः महीने के बाद में वापस मुझे आ, एक दिन मतलब बाहर खाना खाया मैंने, तो उसके सेकेंड डे पे मुझे थोड़ी सी नॉर्मल तकलीफ हो गई।
ठीक।
उसके नेक्स्ट डे पे घर पे जाने के बाद मैंने खाना खाया, सेकेंड डे पे मुझे बहुत तकलीफ होना चालू हो गई, मतलब वही चीज़ वापस अल्सर को जैसे, हाँ, और दर्द होना एकदम क्रॉनिक, और बुखार बुखार आ गया।
वही खट्टा कड़वा पानी, जलन, दर्द वर्द। ठीक है।
तो वो हालत में वो दुकान वाले के पास गया, तो उसने मुझे एक डॉक्टर का एड्रेस दे दिया, पुणे का एक आयुर्वेदिक, वो बोले एक ये आयुर्वेदिक डॉक्टर है, बोले इनके पास जाओ, बोले तुम ठीक हो जाओगे।
हाँ। कहाँ की? पुणे के डॉक्टर का। ठीक है, फिर?
तो मैंने उनको बताया कि बोला आप डॉक्टर पास चला गया वो उसी टाइम, तो उनके पास जाने के टाइम मेरी वो हालत नहीं थी वैसे, मतलब आ, मैं चल पाऊँ ये कर पाऊँ, कि बुखार, हाँ बहुत मतलब बुखार ये हो गई थी, तो उसकी वजह से नहीं ये कर रहा था।
हाँ। हाँ। इतना कमजोर हो गए, बुखार भी हो रहा। ठीक।
तो उन्होंने मुझे चेक किया, पल्स चेक करते जैसे वैसे पल्स चेक किया उन्होंने, उन्होंने बताया इनको आ, मतलब पित्त ज़्यादा बढ़ा हुआ है, पित्त ज़्यादा लग रहा था तभी तो पित्त ज़्यादा बढ़ा हुआ है।
हाँ।
और उनको ये भी बताया कि मुझे क्या नहीं अल्सर है, तो उन्होंने मुझे वो चीज़ वो ट्रीटमेंट तो उन्होंने मुझे आ, ये बताया कि आपको जो डाइट है मैं जो बोलूँगा वो डाइट लेनी पड़ेगी।
हाँ। अल्सर उन्होंने सुना कि आपको अल्सर रिपोर्ट में आया है, तो फिर उन्होंने डाइट में क्या डाइट बोली आपको?
हाँ, तो डाइट में बताया उन्होंने, तो आपको बोले छः महीने में मैं आपको ठीक कर दूंगा, ऐसे बोला उन्होंने।
ओके।
तो मैंने बोला ठीक है, बोले छः महीने में ठीक कर देंगे। तो उन्होंने डाइट बताया, जो डाइट थी आ, चावल की खीर, आधा लीटर दूध और आधा लीटर पानी, जितना दूध उतना पानी ले, लेना पड़ता था।
हाँ। हाँ हाँ। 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 दूध गाय का या भैंस का या जो नॉर्मल
हाँ वैसे कुछ नहीं, जो दो, दो मतलब गाय का ही मोस्टली, मोस्टली मैं चितड़े का उन्होंने किया था, तो चितड़े का दूध एक आधा लीटर रहता था और वो वही दिन भर में वही पीता था बस।
मिलता है? हाँ। ठीक है।
और कभी उन्होंने
ऐसे दिन में कितनी बार ये दूध की खीर लेते थे?
तीन बार,
तो ये तीनों बार वो डॉक्टर ने बोला था आयुर्वेद के लेने।
हाँ उन्होंने बोला था कि ये ले लो बोले।
हम्म, फिर वो लेने के बाद क्या हुआ?
वो लेने के बाद फिर वो तकलीफ तो चालू ही थी मुझे, उसके साथ खट्टा कड़वा पानी, खट्टा कड़वा पानी नहीं, लेकिन जलन होती थी, एसिडिटी होती थी, वो पेट दर्द होता था।
खट्टा कड़वा पानी, जलन। हाँ।
जो पेट दर्द होता था तो मतलब तीखा कुछ भी, जैसे मेरे मम्मी ने एक बार आ, क्या हुआ, मतलब मैं अलग रहता हूँ घर फैमिली के साथ में, तो मैं एक दिन मम्मी के मम्मी जहाँ पे रहती है वहाँ पे गया, तो मम्मी ने गलती से जो चावल की पेज थी, चावल की पेज भी बोलती पीने के लिए, तो चावल की पेज होती है ना, उसमें आ, उसको आ, तीखे वाले बर्तन में बनाया।
हाँ।
जैसे तीखे वाले बर्तन में बनाया, मैंने पी लिया वो। उस दिन मुझे भयंकर तकलीफ होने चालू हो गई, मतलब इतनी तकलीफ की वो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता था।
ठीक, फिर? ठीक।
मैंने डॉक्टर को कॉल किया, डॉक्टर ने मुझे बोला कि ऐसे ऐसे गोली है प्रवल पंचामृत बोल के, तो वो वाली मुझे गोली खाने के लिए बोली, बोले चार गोली एक बार खा ले बोले, उससे फिर आपको ठीक लगेगा थोड़ा।
हाँ। ठीक, फिर? हाँ।
तो वो मैंने खा ली, वो वो टाइम पे ठीक लगा।
हाँ हाँ।
फिर कुछ दिनों के बाद मतलब मैं कुछ जैसे मैं उठा सकता, कुछ भी चीज़ें उठा सकता था, मतलब उसके पहले तो मैं उठा रहा था, जैसे हैवी चीज़ें उठा रहा था, मेरे एक्सरसाइज पूरी बंद कर दी उन्होंने, जो मेरा जो हैवी जो चीज़ें मैं उठा रहा मना, एकदम पूरा मना।
हाँ। हाँ हाँ। कुछ भी सामान उठाने को मना किया वो डॉक्टर ने। ठीक है, फिर?
मैं जैसे बाइक भी चलाता हूँ ना, तो बाइक भी मुझे एकदम धीरे एकदम धीरे चलाने के लिए, बाइक आप एकदम फास्ट नहीं चला सकते, ज़्यादा आप ऐसे ये हरकतें नहीं कर सकते, मतलब ज़्यादा जैसे कि अभी अभी फ्रेंड लोग के साथ बात करता हूँ तो एक बार हो जाता है कि हिलता उठता, वो भी नहीं।
धीरे चलाने के लिए बोला। ठीक। हाँ। ठीक, फिर? हाँ हाँ। ठीक, फिर ये कितने दिन तक आपने दूध की खीर वाला ट्रीटमेंट लिया?
ये छः महीने मैंने वही ट्रीटमेंट लिया। उसके बाद में उन्होंने
तो छः महीने में क्या हुआ? आपकी तकलीफ अच्छी हुई, खराब हुई, बढ़ी, घटी?
नहीं, मेरी एसिडिटी तो वही चालू वही चालू ही थी, एसिडिटी चालू थी।
वैसे की वैसे थी। ठीक है।
उसके बाद में उन्होंने मुझे चावल के नहीं सॉरी ये मूंग दाल है ना, उसका सूप पीने लगाया सुबह में।
मूंग दाल की सूप बोल।
मूंग दाल का सूप जो सुबह में बना के उसमें घी डाल के सूप पीने लगाया, तो वो मैंने पीना चालू किया।
ठीक है, फिर? हाँ।
तो धीरे धीरे वो पीने के बाद में मैंने बोला कि आ, हमारे इसमें एक रोड बनते मोहम्मडन लोगों में मोहर्रम के बारे में रोड बनते, तो मैंने गलती से ना एक दिन रोट खा ली।
हाँ। हाँ।
तो वो रोट खाने के बाद में मुझे मतलब वो ऐसी तकलीफ नहीं हुई, एसिडिटी तो हुई लेकिन जो दर्द होता था ना वो दर्द नहीं हुआ।
नहीं हुआ।
तो उन्होंने बोला कि आप रोट खा लो बोले।
रोट कैसे बनता है?
रोट रवे का बनता है, रवे का आ, मैदा, सॉरी मैदा नहीं, रवा आ, और आ, खवा,
रवे का। ठीक। हाँ, रवा और खोआ डाल के बनता है, मैं बना के खाता।
हाँ और घी डाल के नॉर्मल बनता है, हाँ वो वैसे बनता है।
ठीक।
तो वो खा लिया तो उससे इतना तकलीफ नहीं हुआ, लेकिन एसिडिटी तो वो चल ही रही थी, मतलब वो कम ही नहीं।
फिर क्या हुआ छः महीने बाद?
छः महीने बाद फिर वही दाल चालू चालू किया। उसके बाद दाल के बाद मैं ज्वार की रोटी चालू कर दी।
हम्म।
फिर ज्वार की रोटी के बाद में चार पाँच महीने तो वही चला।
हम्म।
उसके बाद में मेरे पैर में एकदम सूजन आना चालू हो गई, एकदम दुखना चालू हो गई, जैसे कि जो यूरिन कुछ होता है ना, हाँ यूरिक एसिड जैसे जो होते नहीं तकलीफ, जैसे पैर के टक, हाँ टखनों में जो तकलीफ होती है, खड़े रहने नहीं आ रहा था, कुछ नहीं हो रहा था, एकदम ऐसे जैसे कि मैं अभी एकदम बूढ़ा इंसान कैसा होता है, एकदम झुक गया, ऐसे हो गया था पूरा।
यूरिक एसिड? हम्म हम्म हम्म। यूरिक एसिड बढ़ने पे जो जॉइंट्स की तकलीफ होती है। ठीक। हाँ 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 हाँ।
और पैर में सूजन आ रही थी, काले गिर गए थे जो जॉइंट के पास, पैर टखने के ऊपर।
फिर हम्म, फिर
फिर मैंने को एक महीना वो गोलियां बंद कर दी, वापस एलोपैथिक जो जो डॉक्टर थे, फैमिली डॉक्टर, उनके पास ट्रीटमेंट ले ली, तो वो वाली चीज़ मेरी कम हो गई। उन्होंने चेक किया, मेरा ब्लड चेक किया तो ब्लड का लेवल कम था मेरा, तो उन्होंने ब्लड ये किया, ब्लड के लिए गोलियां दे दी।
हाँ ठीक। फिर
और फिर वापस मैंने आ, कुछ दिन के बाद मुझे वापस वो तकलीफ चालू हो गई पेट दर्द होने का।
हाँ।
तो मैंने भाई को बोला, मेरे भाई है, तो उसको बोला कि मेरे को तकलीफ वापस हो रही है, तो ये डॉक्टर के पास जो एलोपैथिक है उनके पास नहीं जा सकता बोला, क्योंकि मुझे बॉडी पे बोले चत्ते आते, वो ला, जो लाल लाल फोड़े आते वो होती, तो आयुर्वेद वाले के पास, वही डॉक्टर के पास वापस,
हाँ तो हम्म जिनके पास आपने छः महीने इलाज किया था।
हाँ उन्हीं के पास वापस चला गया।
हाँ फिर
उन्हीं के पास वापस जाने के बाद में उन्होंने फिर कुछ दिन मुझे बस्ती दिया।
हम्म डायरेक्ट बस्ती ट्रीटमेंट चालू किया।
और हाँ बस्ती मतलब उन्होंने बोला कि आप बस्ती ले लो, बस्ती से मैं थोड़ा कवर कर दूंगा।
हम्म हम्म हम्म
तो बस्ती से मेरा वेट तो बहुत लॉस हुआ था,
हाँ कितना वेट लॉस हुआ था?
वेट मेरा, मैं जब एसिडिटी चालू हुई थी तब मेरा वेट था नाइन्टी के आसपास, मतलब एट्टी नाइन था, एट्टी नाइन था, हेल्दी हेल्दी था, एकदम हेल्दी था।
हाँ। एटी नाइन वेट था। तो उतना हेल्दी शरीर। हाँ।
और उसके बाद में जब मेरा जो लास्ट ईयर था ना, वो था मेरा fifty five, fifty five fifty four something इसके पास आसपास था।
fifty five मतलब चौंतीस पैंतीस किलो वजन कम हुआ आपका।
हाँ ये तो
फिर वो डॉक्टर ने बस्ती क्यों की ऐसे कुछ बोला नहीं?
उन्होंने बोला कि आपकी जो तकलीफ है ना, वो तकलीफ के लिए मैं आपको बस्ती दूँ, और जब तक आप ठीक नहीं होंगे ना तब तक मैं आपको बस्ती दूँगा।
तो कितने दिन बस्ती ली?
और बस्ती एक दिन के बाद एक दिन के बाद ऐसे बस्ती देते दे, तेल की बस, मतलब घी की।
तेल की, दूध की, कि तेल घी की बस्ती।
हाँ वो लेने के बाद एक महीने, एक डेढ़ महीना मैंने ले ली वो बस्ती।
ठीक है, फिर वो लेने के बाद? हाँ हाँ
उसके बाद मुझे मतलब मैं पाँच महीने तो घर पे था, तो उसके बाद काम पे जाना, काम पे जाना चालू किया, तो वो पॉसिबल नहीं हो रहा था कि मुझे जाओ काम पे से घर पे जाके फिर वापस वो ये
हाँ हाँ तो बस्ती लेने से अच्छा हुआ नहीं हुआ कुछ? आराम लगा नहीं लगा?
लगा, मतलब वेट गेन हुआ, लेकिन तकलीफ कम नहीं, एसिडिटी की तकलीफ कम नहीं, कफ भी वैसे ही चल रहा था।
हाँ। जो एसिडिटी की तकलीफ थी और जो कफ वफ था वो
जो कफ था ना,
कफ आपको कब से होना चालू हो गया?
कफ ये एसिडिटी की तकलीफ होने से पहले से कफ था, मतलब 2017 से मुझे कि नहीं, जब से मेरा वेट, पहले मेरा वेट सेवेंटी सेवेंटी तक था, तो उसके बाद जो बढ़ा ना वेट मेरा टू थाउज़ेंड सेवनटीन में।
हाँ हाँ हाँ।
तो उस तब के नहीं गले में एकदम खराश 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 रहना चालू हुई थी।
तो पहले कफ की तकलीफ है और फिर एसिडिटी हुआ?
हाँ तभी मुझे दो सेवनटीन में के नहीं जलन जलन सी होती थी, खाना खाता था, तो एकदम से ऐसे
ये जलन चालू कब हुआ? पहले कफ चालू हुआ या पहले जलन और एसिडिटी चालू हुआ?
पहले जलन चालू हो गई दो हज़ार सत्रह में जलन, फिर खाना खाता था तो मैं मॉल में काम करता हूँ ना, जैसे वो कैसा रहता है ना, दोपहर में खाना खा लिया ना तो उसके बाद में मैं सीधा घर पे जाने के बाद ही खा सकता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म
जैसे तीन बजे खा लिया तो उसके बाद मैं दस साढ़े दस ऐसे ही खाना पड़ता था।
ठीक।
तो वो जो दोपहर में खाना खाने के बाद में जो होता था ना, उसके बाद में जलन होना चालू होती थी वो टाइम पे।
ठीक। हम्म।
और वो टाइम पे मेरा थोड़ा बाहर का खाना भी थोड़ा ज़्यादा ही हुआ,
बता, ठीक। फिर क्या हुआ वो डॉक्टर के पास जब आपने बस्ती किया उसके बाद क्या हुआ?
वेट गेन हुआ।
हम्म।
और फिर वापस अभी कुछ दिनों के बाद मुझे अभी एक महीने एक डेढ़ महीने पहले एकदम से मुझे चक मतलब चलते चलते, हाँ चलते चलते मैं नमाज पढ़ रहा था, तो नमाज पढ़ते पढ़ते एकदम से मेरा वो गैस बन गई और एकदम से ऐसा मैंने जैसे सजदे के लिए झुकते ना हमारे इसमें, तो उसके लिए झुका, एकदम से चपका जैसे चालू हो गया, मतलब ऐसा लगा कि अब गिर गिर जाऊंगा, एकदम घबराहट घबराहट पसीना पसीना पूरा ये हुआ।
हाँ। चक्कर आने लगे। हम्म। ठीक। ठीक है। फिर?
तो उसके बाद में वो वो चल रहा था, डॉक्टर को पता है मैंने, तो उन्होंने कुछ काढ़े दिए और बोले घी भी पीना चालू कर दो आपका।
हम्म।
मैंने बताया उनको पैर का दर्द वापस चालू हो गया है वो, तो उसके लिए घी दे दिया।
हम्म हम्म हाँ। हाँ।
लेकिन वो जो तकलीफ थी वो तकलीफ रेगुलर चालू ही थी बिल्कुल।
हाँ।
फिर उसके बाद में पंद्रह दिन ऐसे ही चला। पंद्रह दिन के बाद में मैं खाना खाने बैठा था और खाना खाने के बैठने के टाइम बैठा तो खाना खाते खाते आधा खाना होने के बाद मुझे एकदम वही सिचुएशन सेम हो गई, चक्कर मतलब एकदम सर ऐसा खाने के लिए बैठा हूँ तो सर घूमना चालू होगा तो ऐसा
हम्म। हाँ। क्या चक्कर आना? हम्म। ठीक। फिर क्या किया उसके बाद आपने?
उसके बाद वो दिन तो मैंने ऐसे बैठा और उनको फ़ोन किया, उन्होंने बोला कि एसिडिटी हुआ कुछ नहीं, एसिडिटी हुआ है, एसिडिटी की वजह से वो वैसे हो रहा है।
हाँ। हम्म।
तो वो वो रात उन्होंने मुझे हींग हींग और घी, हाँ घी घी में से कर हींग खाने के लिए बोला, तो वो रात मैंने खा ली।
हिंगवाष्टक या हिंग को घी में सेके? हम्म।
लेकिन सेकेंड डे में वापस काम पे जाने के लिए उठा, वापस घबराहट एकदम से वो चक्कर आना, गैस जमा होना, ये ये चीज़ें पाँच पाँच छः दिन वैसे ही चल चल रही थी।
ठीक। फिर क्या किया आपने? हम्म।
तो ला मैंने आपके वीडियो बहुत मतलब जब से मैं ऐसे तकलीफ चालू हो गया था तब से देखता था ना, तो आपके जो वीडियो थी वो देखी थी, तो वो देख के मैंने बोल मेरे घर वालों को बोला कि जा जाते डॉक्टर के पास कि क्या
हम्म। आप पुणे में रहते हो बट मुंबई में हमारा यहाँ क्लिनिक है।
हाँ तो जिस दिन मैं आ रहा था ना उस दिन भी सुबह में इतनी तकलीफ हो रही थी, मतलब मैं चल रहा था ना तो ऐसे मतलब चल भी नहीं पा रहा था, जैसे कि किसी ने ड्राइव किया है ना वैसे जैसे चलते हैं ना, मतलब मेरे साथ में जो आ रहे थे ना उन्होंने मुझे बोला कि ऐसे क्यों चल रहे हो, एकदम मुझे पकड़ लिया और फिर मुझे वैसे ही लिया कर वह बस, जैसे मैं बस स्टॉप पे था ना तो बस स्टॉप पे बिठाया, लेकिन बस स्टॉप पे जहाँ पे बैठा था ना वहाँ पे भी एकदम ऐसे मतलब घबराहट घबराहट, मतलब ऐसा लग रहा था अभी कुछ हो जाएगा, अभी चल कोई कुछ ना कुछ तो हो जाएगा मुझे और ख़त्म हो जाऊंगा यहीं पे।
हाँ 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 हाँ।
तो उतनी घबराहट हो रही थी, इतना मतलब वो गैस पर
फिर एक बार आपको उल्टी भी हुई थी ना?
उल्टे हुई नहीं, उल्टे नहीं, उल्टी नहीं, चक्कर आई थी, चक्कर आके गिर गया था।
उल्टी नहीं हुई, चक्कर आई थी।
जब मुझे ये पैर की सूजन सूजन हो गई थी ना तभी मुझे बुखार चल रहा था।
हाँ
और और एक नहीं, मेरा वो डॉक्टर के पास मैंने एक नोटिस किया, मुझे ना ये होठ ना ऐसा हमेशा फटे फटे रहने के, मतलब फटे मतलब आ, जैसे कि अच्छा अल्सर कैसे होता है वैसा अल्सर होने जैसे ये होठ होते और एकदम कड़वा कड़वापन हो, उनकी दवाई भी ले रहा हूँ फिर भी ये सूखा सूखा मुंह ऐसा रहना रहने का
हाँ हाँ। होठ फटे रहते थे। हाँ हाँ होते थे। ठीक, तो आप यहाँ पे क्लिनिक में आए थे दो जुलाई को, दो जुलाई 2024 है ना?
बहुत। हाँ,
उसके बाद आपने कितना पंद्रह दिन की दवा ली और उसके बाद घृतपान करके आज वमन किया आपका।
पंद्रह दिन की दवाई ली ट्रीटमेंट किया। हाँ,
ठीक है, सो अब अभी कैसे हैं आपके सिम्टम आज वमन करने के बाद?
और वमन के बाद जो जैसे अभी मुझे सुबह से मैं फील कर रहा हूँ जैसे
सबसे पहले कफ कैसा है?
कफ ठीक है, मतलब उतना नहीं, बहुत सारा नहीं,
वमन में कफ निकला आपको? बहुत सारा कफ निकला? खट्टा कड़वा पानी कुछ था या केवल कफ था?
खट्टा कड़वा पानी नहीं, मतलब जैसे अभी वो आ, काढ़े पी रहा था ना उसमें से काढ़े कुछ मीठे भी थे तो इसमें कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन कफ अच्छा खासा निकला,
हाँ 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 हाँ, ठीक, बट कफ अच्छा खासा निकला। तो अभी कफ कैसा है आपका?
कफ ठीक है। और जो चक्कर आ रही आ रही थी ना वो भी थोड़ी मेरी नॉर्मल, मतलब ठीक है, नॉर्मल
हाँ, चक्कर कैसा है? जब से दवा चालू की तब से कंट्रोल है?
कंट्रोल है, मतलब इतना जो हो रहा था ना वो नहीं, लेकिन थोड़ा कमजोरी नहीं है,
हम्म, कमजोरी? कमजोरी नहीं है, पहले से अभी ज़्यादा फ्रेश लगता है।
फ्रेश लग रहा है आज। अभी तो जो बस ये किया ना वो मैं उसके बाद वो थोड़ा फ्रेश लग रहा है।
भूख
भूख लगी है मुझे बहुत।
अभी से ही आज ही वमन के आज से भूख लगने लगी।
वो मैं किया मैंने, वो मन करने के बाद बारह बजे मुझे भूख लगनी चालू, मतलब ऐसे एकदम से भूख लगती, मतलब नॉर्मल भूख लगती थी मुझे, लेकिन जो मैं खाता था ना एक ही रोटी, जैसे मेरा पहले खाना था दो दो से ढाई रोटी खाने का मैं, लेकिन आप एक नहीं सिर्फ एक रोटी खाता था और थोड़े से चावल खाया ना, चावल वो थोड़े से चावल भी नहीं, उसमें से भी थोड़े से ही खाता था, बाकी तो वैसे ही रहती थी, या तो रोटी में से थोड़ा सा एक कोर जो रहती है वो वाली वैसे ही रहती थी।
हाँ, हाँ, तो पेट भर जाता था। हाँ, ठीक ठीक। सो अभी वमन करके ओवरऑल पहले से अच्छा लगता है
अच्छा लग रहा है फिर अभी तो फील अच्छा लग,
और जो डर बहुत लगता था वो सब अभी डर, कमजोर कमजोरी, चक्कर वो सब कंट्रोल में है।
डर भी थोड़ा कम हो गया, चक्कर कम।
ठीक, स्किन में आपको बहुत सारे अल्सर्स और ये सब पस ऐसा हुआ था ना?
बस हुआ है। हाँ
हाँ, वो अभी है, अभी है।
अभी है, अभी जो है जैसे आपने बोला कि अब ये बस्ती करेंगे तो वो
हम्म। वमन हुआ है, फिर कुछ दिन बाद, एक हफ्ते बाद बस्ती चालू करेंगे, वो कम हो जाए।
हाँ तो वो ऐसे इससे ठीक हो जाएगा।
ठीक, चलेगा। इनके केस में तीन गलतियां हुई, आपने इनकी थोड़ा सा इन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन किया इसलिए टाइम लगा। तीन गलतियां हुई। नंबर एक, उनको पहले से सर्दी कफ के साथ साथ एसिडिटी की तकलीफ होती थी, तो वो जो समस्या है वो कफ और पित्त की समस्या थी। सेकेंड एक गलती हुई कि एंडोस्कोपी के बाद उन्होंने जाकर एक मेडिकल शॉप पे जो भी आपने प्रवाल या ऐसी दवा ली, सो खुद से ट्रीटमेंट वो कभी भी तकलीफ़ करेगा। और थर्ड, जिस डॉक्टर के अंडर में ये ट्रीटमेंट करा रहे थे आयुर्वेद के, उनसे थोड़ा सा डायग्नोसिस में ये गलती हुई कि इनकी बीमारी कफ और पित्त की थी, बट उन्होंने केवल रिपोर्ट में अल्सर देख के पित्त कम करने के लिए दूध, दूध और चावल की खीर और घी ऐसे बहुत सारे आइटम उनको देने चालू कर दिए। ये सब, इन सब चीज़ों से को करने से क्या हुआ कि उनका पित्त कम हो गया, बट उनका कफ बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ गया, और वो इतना बढ़ गया कि आपको चक्कर आना, कमजोरी लगना, ये सब होने लग गया है ना। आपको कफ बहुत ज़्यादा होता था।
बने में ना पाँच से छः बार या तो उससे ज़्यादा ही कफ है कि नहीं, मैं जब भी खाना खाता था या पीता था ना, उसके बाद में ना कफ निकलता था, और वो कफ ना ऐसा निकल निकलने के टाइम पे कि नहीं, कभी कभी ऐसा लगता था कि उल्टी हो जाएगी, खाना खाए ना वैसे उल्टी से बाहर निकल जाएंगे, ऐसा लगता था।
हाँ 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 हाँ। हाँ। हाँ, ऐसा लगता था। ठीक। सो, इनका जो ट्रीटमेंट होना चाहिए था आयुर्वेद के बेस पे वो कफ और पित्त बेस्ड ट्रीटमेंट होना चाहिए था, जिसमें कि इनको तीखा खाने से तकलीफ हो रही थी और मीठे दूध दूध से भी कफ हो रहा था, तो इनको जो डाइट देनी चाहिए थी वो तिक्त रस, बिटर टेस्ट डोमिनेंट जो भी डाइट होनी चाहिए थी, जैसे करेला, परवल, ऐसी सब्जियां उनके लिए अच्छी होती, और उनको वमन करके बस्ती किया गया होता तो उनको बहुत अच्छा आराम मिलता। तो ये वीडियो बनाने का केवल ये एक सार भाग है कि हमेशा आयुर्वेदिक डॉक्टर को रिपोर्ट्स कुछ भी कहे, खुद का पर्सनल वात पित्त कफ के बेस पे डायग्नोसिस करना इम्पॉर्टेंट है। हमने अभी इनको पंद्रह दिन दवा दी, उसके बाद घी पिला के उनको आज वमन कराया और वमन से आपको अच्छा खासा आराम लग रहा है, राइट। इसके बाद हमने मतलब कफ पित्त को बेस करके पहले किया, उनकी अग्नि थोड़ी सी अभी खुलने लगी है। पाँच दिन तक अपन मूंग चावल ये सब का पानी रखेंगे और फिर बस्ती कर करके कर करके जो भी आपका वेट लॉस हो गया है, जॉइंट्स के इश्यूज है, वो सब कवर करेंगे। ठीक, चलेगा। सो कैसा था लाइफ में फर्स्ट टाइम वमन किया?
फर्स्ट टाइम।
हाँ, तो कैसा था एक्सपीरियंस फर्स्ट टाइम वमन का?
अच्छा हाँ अच्छा था।
अच्छा था? धूमपान भी किया?
धूम्रपान किया, फर्स्ट टाइम धूम्रपान किया है।
धूम्रपान किया, फर्स्ट टाइम किया।
मतलब मैं कैसे कुछ खाता पे आ, बाहर कुछ भी नहीं, मतलब गुटखा ऐसा कुछ नहीं खाता हूँ।
बाहर का कुछ भी नहीं खाते पीता। हम्म, अच्छा,
हाँ तो कैसे ना ये फर्स्ट टाइम था।
ठीक।
जैसे आपकी वीडियो भी देखी थी ना धूम्रपान की, तो मैंने वही सोचा था लास्ट में अभी मुझे लगा वो जो लास्ट पानी दिया ना उसके बाद हो गया ऐसा लगा मुझे, लेकिन बाद में वो हाँ जो ये थे डॉक्टर थे उन्होंने से धूम्रपान की से सिगरेट नाक में ले ये खींच लो मैंने।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। बड़ो धूम्रपान दिया, ठीक है। हाँ। ठीक, आज वमन आपका किया है, अभी जो स्किन पे जो भी तकलीफ है आपकी, कफ और पित्त तो निकल ही जाएगा पूरा, और जो स्किन पे ये जो आया है, अगर आप छः आठ महीना कंटिन्यू जो आपको बस्ती बोला है करने के लिए, नित्य बस्ती, वो आप करेंगे तो आप देखेंगे कि पूरा जो आपका वेट लॉस या ग्लो है वो सब भी आ जाएगा।
हाँ।
सो अगर आपने कंटिन्यू किया तो हो सकता है हम कुछ टाइम बाद फिर से वीडियो देखेंगे और बिफोर आफ्टर हम दिखा पाएंगे।
देखो।
चलेगा, thank you Farooq ji feedback के लिए, thank you.